ICAR के निर्धारित राउंड की काउंसलिंग पूरी होने के बाद में एक काउंसलिंग प्रोसेस शुरू होता है, जिसे आप कहते हैं MOP-UP ROUND या फिर फाइनल राउंड काउंसलिंग। उसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। Good evening everyone, welcome back on your YouTube channel SCL group of agriculture. काफ़ी दोस्त हैं वो MOP-UP ROUND के बारे में बार बार पूछ रहे हैं कि MOP-UP ROUND के क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है, कौन कौन से स्टूडेंट है वो MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट करते हैं क्या प्रोसेस रहता है, उनके बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। अभी तक चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले। और भी कोई आपका प्रॉब्लम हो MOP-UP ROUND से या फिर निर्धारित राउंड के काउंसलिंग से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो को पूरा देखना। MOP-UP ROUND से रिलेटेड मैं एक एक पॉइंट पर जो भी पॉइंट है उसके ऊपर डिस्कस करूंगा और अच्छे से चीज़ें आपकी क्लियर कर दूंगा ताकि इनसे रिलेटेड आपका कोई भी डाउट ना बचे। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस वीडियो में हम कंप्लीट रूल्स के बारे में एक्सप्लेन करेंगे, अच्छे से वो बताऊंगा। उसके बाद में कट ऑफ क्या जाएगा MOP-UP ROUND के लिए, क्या कट ऑफ रहने वाला, काफ़ी दोस्त ये पूछ रहे हैं, कितनी सीटें वैकेंट रहने के चांसेस हैं, तो उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। ठीक है, MOP-UP ROUND के लिए मैं आपको डेट बता दूं, पाँच दिसंबर से आपका MOP-UP ROUND है वो स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन रह सकते हैं, कौन कौन से स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनके बारे में भी चर्चा कर लेंगे। ठीक है, पाँच छः सात आठ, चार दिन आपको चॉइस फिलिंग के लिए मिलेंगे। चार दिन में आपको चॉइस फिलिंग करनी है। ये बोल रहा है fresh choice filling. Fresh choice filling का मतलब होता है पूरी चॉइस फिलिंग आपको नहीं भरनी है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो पहले आपने चॉइस फिलिंग भर दी वही रहेगी, नहीं, पूरा काउंसलिंग प्रोसेस न्यू होगा एकदम। अब क्या पाँच सौ रुपये वापस से लगेंगे, नहीं लगेंगे, किन बच्चों को पाँच सौ रुपये वापस पे करने पड़ेंगे, उनके बारे में भी हम चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं। ठीक है, इसका रिजल्ट है वो आपका ग्यारह तारीख को आ जाएगा। ठीक है, चलिए हम इसके बारे में रूल्स एंड रेगुलेशन जान लेते हैं, कौन-कौन से क्या-क्या रूल हैं। ठीक है, उनसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको हमारे पेड काउंसलिंग का नीड हो, पेड प्रोग्राम का मतलब होता है हम आपको पूरी काउंसलिंग की प्रोसेस जब से काउंसलिंग स्टार्ट होगी उनसे लगाकर कॉलेज में जाने तक हम आपको पर्सनल गाइडेंस देके आपकी हेल्प करते हैं, कॉलेज में एडमिशन करवाने तक हेल्प करते हैं। बहुत बच्चों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम आता है, चॉइस प्रेफरेंस में प्रॉब्लम आता है। मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको बिलीव नहीं है कि पेड काउंसलिंग ज्वाइन करने का कोई मतलब नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेकेंड राउंड के कट ऑफ लिस्ट का आपको वीडियो मिल जाएगा। उसमें मैंने आपको अलॉटमेंट लेटर भी दिखाए थे और हमारी पेड काउंसलिंग के स्टूडेंटों के बारे में हमें बताया था कि इतनी हाई रैंक होने के बावजूद भी हमने उनको कॉलेज अलॉट करवाया है। तो आप बिलीव कर सकते हो, आपका चाहे कितना भी रैंक हो, अगर आपको अच्छे कॉलेज में जाना है तो आप डेफिनेटली पेड प्रोग्राम को ज्वाइन करें। मैं एक चीज़ बता देता हूँ, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो अलग-अलग कॉलेजों में फंस जाते हैं। नॉर्थ इंडियन स्टूडेंट होते हैं वो साउथ में फंस जाते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, कॉलेजों के बारे में आइडिया नहीं होता है, तो उनके बारे में हम कंप्लीट चर्चा आपको पहले बताते हैं, उसके बाद में आपकी चॉइस प्रेफरेंस हमारी टीम के द्वारा भरी जाती है। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं काउंसलिंग में MOP-UP ROUND के लिए कोई भी आपको अपग्रेडेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, पहला रूल तो ये, आपको जो कॉलेज मिल गया वो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अगली बात ये है कि आवेदक लॉगिन के माध्यम से सीट वापस लेना रद्द करने के विकल्प के दौरान उम्मीदवारों के लिए उपलब्ध नहीं होगा। सीट स्वीकृति शुल्क उम्मीदवार को वापस नहीं दिया जाएगा, ठीक है। The option of withdrawal cancellation of seat through the applicant applicant login will not be available to the candidates in in this round and the seat acceptance fee will not be refunded to the candidates under any uh, circumstance by the ICAR University. Hence, candidate applicants are advised to be careful on this account. कहने की मतलब इस लाइन का मतलब यही है कि आपको जो भी एक बार कॉलेज मिल गया, ठीक है, उसके बाद में आपने अगर सीट एक्सेप्ट कर ली तो आपको पेमेंट है वो वापस रिफंड नहीं किया जाएगा, ये चीज़ ध्यान रख लेना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने सीट ले ली उसके बाद में आप सीट छोड़ रहे हो फिर आपको पेमेंट रिफंड हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा होने वाला नहीं है, ठीक है। अगली बात है कि अगर जिस स्टूडेंट की नंबर नेगेटिव में है या जीरो है वो स्टूडेंट MOP-UP ROUND की काउंसलिंग को नहीं करवा सकते हैं, बाकी सभी स्टूडेंट काउंसलिंग को करवा सकते हैं, उनके और भी रूल्स हैं वो साथ में ध्यान में रखने हैं। वे अभ्यर्थी जो पहले प्रवेश पा चुके, हमें अब काफ़ी ऐसे बच्चे हैं जिनको पहले कॉलेज मिल गया और फिर फिर भी वो चाहते हैं कि नहीं हमें और काउंसलिंग करवानी है, ठीक है, ये कॉलेज अच्छा नहीं मिला है, हम इसको छोड़ देते हैं, वापस काउंसलिंग करवाएंगे। तो उन, उनको मैं बता देता हूँ कि अगर आपने एक बार सीट एक्सेप्ट कर ली, दस हज़ार रुपये पे कर दिया, उसके बाद में अगर आपने एडमिशन कैंसिल करवाया तो आप MOP-UP ROUND के लिए एलिजिबल नहीं है, ये चीज़ ध्यान रख लेना, ठीक है। और वे स्टूडेंट जिन्होंने सीट तो एक्सेप्ट नहीं की, कॉलेज उनको मिल गया लेकिन किसी कारणवश वो मतलब पेमेंट नहीं कर पाए, दस हज़ार रुपये पे उन्होंने नहीं किया, कोई भी प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, या फिर उनके डॉक्यूमेंट थे नहीं, उनकी वजह से वो बाहर हो गए, तो वो स्टूडेंट है वो वापस MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन दस हज़ार रुपये जिन्होंने कर दिए, पे कर दिए, उसके बाद में उनको अच्छा कॉलेज नहीं मिला, उन्होंने वापस पेमेंट ले लिया, तो वो स्टूडेंट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगला रूल्स है, कोई भी बच्चा व उम्मीदवार जो पहले दौर में काउंसलिंग के लिए पंजीकरण नहीं करा सका, उसने, हाँ, जो पहले काउंसलिंग नहीं करवा सका और वो चाहता है कि क्या मैं MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकता हूँ, जी हाँ, आप बिल्कुल MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आपने पहले, पहले चॉइस फिलिंग नहीं भरी है, पहले काउंसलिंग नहीं करवाई है, तो आप फ्रेशली वापस MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।
अगली बात करते हैं, जिन अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग के पहले दौर के दौरान पंजीकरण कराया था, निर्धारित काउंसलिंग में पंजीकरण शुल्क भुगतान किया था लेकिन अपनी पसंद नहीं भर सके थे, ठीक है, तो वो MOP-UP में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि आपने काउंसलिंग करवाई थी, पाँच सौ रुपये पे कर दिए थे, लेकिन आप किसी कारणवश चॉइस प्रेफरेंस नहीं भर पाए या फिर अच्छी चॉइस प्रेफरेंस नहीं थी, किसी ने तीन चार कॉलेज भर दी, तो उन बच्चों को क्या करना चाहिए? तो उन बच्चों को पैसे वापस करने की ज़रूरत नहीं है, वो वापस से चॉइस प्रेफरेंस है वो भर सकते हैं, ठीक है। अगला रूल है कि जिन अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग के दौरान दौर के दौरान पंजीकरण कराया था, उन्होंने निर्धारित काउंसलिंग पंजीकरण शुल्क भुगतान किया था, विकल्प भरे थे और सीटें आवंटित की गई थी, लेकिन दस्तावेज अपलोड नहीं। ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बता दी, अगर आपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया, दस हज़ार रुपये पे नहीं किए हैं, वो स्टूडेंट वापस से पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। अगला रूल्स है कि जिन अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग के दौर पे पंजीकरण कराया था, निर्धारित काउंसलिंग के दौरान शुल्क का भुगतान किया था, विकल्प भरे थे, लेकिन चौथे चरण तक उन्हें कोई भी कॉलेज नहीं मिली। आपने चारों राउंड तक इंतजार किया था, आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिली, तो मतलब MOP-UP ROUND में आपको न्यू चॉइस प्रीफरेंस भरना, पूरा अच्छे से चॉइस प्रीफरेंस भरना। अब काफ़ी बच्चों को मैं बता देता हूँ, हमारी पेड काउंसलिंग में सैकड़ों बच्चों का सिलेक्शन है, वो अलग-अलग देश की टॉप टॉप यूनिवर्सिटियों में, आईआरआई से लगाकर देश की आईआरआई, बीएचयू, जीबी पंत जैसी यूनिवर्सिटियों में बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। अगर आप भी चाहते हैं देश के टॉप यूनिवर्सिटी में पढ़ने का सपना, मतलब सपना है आपका भी देश के टॉप यूनिवर्सिटी में पढ़ना, तो अभी भी आपके पास में टाइम है। आज ही हमारा पेड प्रोग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप काउंसलिंग से पहले करोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। उसके बाद में सिर्फ आपको चॉइस प्रेफरेंस के बारे में ही पता चलेगा, क्योंकि टाइम आपके पास में बहुत कम टाइम होता है, लिमिटेड टाइम होता है। और एक चीज़ बता देता हूँ, हम आपको खुद चॉइस प्रेफरेंस भर के देते हैं, बच्चों को प्रेफरेंस लिस्ट अवेलेबल करवाते हैं। उसके बाद हर स्टूडेंट की चॉइस प्रेफरेंस देखी जाती है, हर स्टूडेंट को चॉइस प्रेफरेंस फिल करके दी जाती है, स्टूडेंट से भी बात करके हर चीज़ क्लियर करके हम चॉइस प्रेफरेंस भर के देते हैं। तो एक बार आप भी हमारा पेड प्रोग्राम ज्वाइन करें, उससे आपको पता चल जाएगा कि पेड प्रोग्राम ज्वाइन करने के क्या फ़ायदे हैं। और ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा, आप अलॉटमेंट लेटर देख सकते हैं सेकंड राउंड के, और कट ऑफ देख सकते हैं कि इतना हाई रैंक होने के बावजूद भी हमने बच्चों को देश के टॉप टॉप यूनिवर्सिटियों में एडमिशन दिलाया है। वो भाई हमारा चॉइस प्रेफरेंस था, उन बच्चों के ऊपर जो हमने मेहनत करके अच्छे से चॉइस प्रेफरेंस उनको फिल करके दिया वही है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। उसके बाद में ये बोल रहा है कि मतलब छः से आठ जो मतलब यहाँ दे रखा है कि जो भी बच्चा नया फॉर्म भरेगा, ठीक है, उनको पैसे वापस भरने की ज़रूरत नहीं है। ये बोल रहा है कि उनको वापस वही कॉलेज मिलेगा जिनमें सीटें वैकेंट होगी, ठीक है। ये सिक्स सेवन एट जो मैंने रूल्स रेगुलेशन बताए वही है, इसमें कोई खास नहीं है। यदि किसी विशेष स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीबीएसई, राज्य, केंद्रीय द्वारा मान्यता रद्द की कर दी जाने पर कृषि विश्वविद्यालय द्वारा किसी अर्क परीक्षा बोर्ड पर प्रवेश के लिए विचार नहीं किया जाएगा। मतलब कोई भी इन केस अगर आपको क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन बोर्ड या फिर बहुत सारे ऐसे रीजन होते हैं जिनकी वजह से यूनिवर्सिटी एडमिशन नहीं लेते, आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हो सकता है, आपका कोई सर्टिफिकेट हो सकता है, ठीक है, या फिर आपका स्कूल बोर्ड हो सकता है, उनकी वजह से अगर आपको यूनिवर्सिटी बाहर करती है तो उसमें ICAR बिल्कुल रेस्पॉन्सिबल नहीं है। ये ICAR ने चीज़ यहाँ नोट करके लिख दी है, ठीक है। अगर आपको ज्वाइन करना है तो नीचे Helpline Number 9214005895 पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। My self Mahi Choudhary, ठीक है, कांटेक्ट करो। BHU में मेरा अभी यूजी चल रहा है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है तो आप पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और MOP-UP ROUND में मेरे हिसाब से एक बार आपको ज़रूर पेड प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहिए अगर आपको बेहतरीन यूनिवर्सिटी में जाना है। अगर चार राउंड तक आपको कोई भी चॉइस प्रेफरेंस नहीं मिली है तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद में बोल रहा है कि पिछले राउंड पर जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन थे वो रूल्स आपके सेम रहेंगे। ये इनके अलावा इतने जो रूल्स मैंने आपको बताए ये MOP-UP ROUND के अलग रूल थे। चीज़ें आपके I hope अच्छे से समझ में आ गई, ये सारी चीज़ें समझ में आ गई। तो वीडियो अगर पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्त आपके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत हो तो Helpline Number दे रखे हैं, इंस्टाग्राम आईडी भी आपके लिए यहाँ मेंशन है, एग्री बाई एशियल सेव कर सकते हो, माही चौधरी 0045 पे भी आप कांटेक्ट करके अपने मैसेज करके आपके अपने डाउट्स हैं वो सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता हूँ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहिए SCL Group of Agriculture का YouTube channel. Thank you, thank you very much.